तो बच्चों, यहाँ पर हमारे सामने पेपर है माह मासिक अभ्यास प्रश्न 2024-25 अक्टूबर माह का पेपर हम आपके लिए यहाँ पे करवा रहे हैं। देखिए, सबसे पहला सवाल है, यदि सूर्य का उन्नयन कोण 60 डिग्री है तो 30 मीटर लंबी छाया बनने वाले मीनार की ऊंचाई है। कैसे करेंगे इस सवाल को देखिए। कह रहा है यदि सूर्य का उन्नयन कोण, पहला सवाल है तो यहाँ पर मान लीजिए ये सूर्य है और सूर्य का उन्नयन कोण कितने डिग्री है? 60 डिग्री। मतलब यहाँ से देखा जा रहा है सूर्य को और सूर्य का उन्नयन कोण 60 डिग्री है, तब 30 मीटर लंबी छाया बनाने वाले मीनार मीनार की ऊंचाई। तो मान लीजिए ये कोई मीनार है, यहाँ पर ये क्या है? कोई मीनार। इसकी जो छाया बन रही, छाया कहाँ बनती? जमीन में कि आसमान में? तो 30 मीटर इसकी छाया बन रही है। अब आपसे पूछा गया है कि मीनार की ऊंचाई ज्ञात करो, मतलब आपको ये हाइट निकालनी है मीनार की। तो देखिए, इस कोण के लिए आपको दिया है आधार और पूछा गया है लंब। तो लंब और आधार की रिश्तेदारी किससे मिलती है? टेन थीटा से। किससे मिलती है? टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार। तो यहाँ पे हो जाएगा टेन सिक्सटी डिग्री बराबर लंब है एच और आधार दिया गया है तीस, टेन सिक्सटी होता है रूट थ्री, एच अपॉन तीस। पहला उत्तर एच बराबर थर्टी रूट थ्री मीटर। कितने metre? Thirty root three metre. Option में देखते हैं थर्टी रूट थ्री कहाँ है? ए ऑप्शन। कौन सा ऑप्शन है? A option. तो जिनने ए किया है उनको एक मार्क्स दे दीजिए, जिन्होंने ए किया है उनको वन मार्क्स दे दीजिए, बाकी किन्हीं कुछ अन्य लगाया है तो जीरो अंक दे दें। पहले का आंसर ए है, वन मार्क्स दे दें। जी हाँ, ऑब्जेक्टिव है, देखिए एक अंक का है ना, एक अंक के दो सवाल। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त के बिंदु P पर स्पर्श रेखा PQ केंद्र O से जाने वाली एक रेखा Q पर इस प्रकार मिलती है कि OQ बराबर 12 सेंटीमीटर PQ की लंबाई ज्ञात कीजिए। देखिए, है तो वृत्त का क्वेश्चन बहुत बहुत सरल क्वेश्चन है, ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं बनेगा ये क्वेश्चन। सिंपल पाइथागोरस प्रमेय का एप्लीकेशन है। सबसे पहले कहा जा रहा है कि पाँच सेंटीमीटर का एक आपने वृत्त ले लिया, तो ये वृत्त है और इस वृत्त की त्रिज्या कितनी है? कितने सेंटीमीटर? पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या की वृत्त के एक बिंदु P पर स्पर्श रेखा, मान लीजिए ये बिंदु P है, क्या है ये बिंदु? स्पर्श रेखा ये होती है बच्चों, जो स्पर्श करके चली जाए उसको क्या कहते हैं? तो ये एक स्पर्श रेखा पी क्यू स्पर्श रेखा का नाम क्या है? पी क्यू केंद्र ओ से जाने वाली एक रेखा बिंदु क्यू पर मिलती है। ये इसका केंद्र ओ है। केंद्र ओ से जाने वाली रेखा कहाँ पर मिलती है? बिंदु क्यू पर। बिंदु और कह रखा है कि ओ से लेके क्यू तक की दूरी जो है वो कितने सेंटीमीटर है? 12 सेंटीमीटर। देख लीजिए, कह रखा है कि ओ से लेकर के क्यू तक की दूरी 12 सेंटीमीटर, तो आपको किसकी लंबाई बतानी है? पी क्यू की। आपको लंबाई बतानी है पी क्यू की, ठीक है ना? तो आइए हम पी क्यू की लंबाई बताते हैं। कैसे बताएँगे? सबको पता होना चाहिए कि ये जो स्पर्श रेखा होती है, स्पर्श रेखा का त्रिज्या के साथ कोण कितने डिग्री होता है? नब्बे अंश। मतलब ये जो कोण होगा बच्चों, ये कितने अंश होगा? अब तो ये दिखने के बाद आपको एक समकोण त्रिभुज नजर आ रहा कि नहीं आ रहा? अब क्या बचा? अब तो कुछ नहीं बचा। ये देखिए, ये नब्बे अंश का कोण है, ये दूरी आपको कितनी दी गई है? पाँच सेंटीमीटर। ये दूरी कितनी दी गई है? ये त्रिज्या पाँच है कि नहीं है बोलो? और ये कितना है? बारह। क्या है ये कितना है? और आपको ये ज्ञात करना है, इसका नाम है पी क्यू। क्या नाम है? तो ये समकोण त्रिभुज है। कौन सा त्रिभुज है? समकोण त्रिभुज में कौन सी प्रमेय लगती है? बिल्कुल सही। तो समकोण त्रिभुज ओ पी क्यू में, समकोण त्रिभुज ओ पी क्यू में पाइथागोरस प्रमेय से, हालाँकि ये एक मार्क्स का क्वेश्चन है तो इतना सब लिखने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट कर सकते हैं जल्दी जल्दी। पाइथागोरस प्रमेय से क्या हो जाएगा? ओपी का वर्ग बराबर किसका वर्ग? ओपी का नहीं, OQ का। किसका वर्ग बेटा? क्योंकि कर्ण का वर्ग बराबर आधार का वर्ग धन लंब का वर्ग, यही होता है ना। तो यहाँ पे OQ का वर्ग बराबर बड़ी भुजा का वर्ग बराबर बाकी दो छोटी, ओपी का वर्ग प्लस किसका? पक्की बात। अब बताइए OQ आपको कितना दिया गया है? तो 12 का वर्ग बराबर ओपी कितना है आपके पास? पाँच, पाँच का वर्ग, और PQ आपको पता नहीं है तो PQ रख दीजिए वैसे के वैसे। 12 का वर्ग कितना हो गया? 144 इक्वल टू 25 प्लस PQ का वर्ग, ठीक है? तो समझ में आ रहा? तो यहाँ पे 144 में से 25 को माइनस कर दीजिए, यहाँ पर बचेगा PQ का वर्ग। 144 में से 25 जरा माइनस करिए, कितना आएगा? 14 में से 5 गए 9, और ये बन जाएगा 3 में से 2 गए 1, 119 कितना आ गया? बराबर PQ का वर्ग, ठीक है। तो PQ का वर्ग पलट करके लिखें, बराबर 119 लिखा जा सकता है। तो हमको PQ चाहिए है अंडर रूट 100 सेंटी, आ गया समझ में? अंडर रूट 119 सेंटीमीटर हमारे पास आंसर आ चुका है। देखते हैं आंसर है क्या कि नहीं है, बोलो है। ऑप्शन नंबर डी देख लीजिए, जिनका डी सही है एक नंबर दे दें, अदरवाइज जीरो दे दें।
यहाँ पे तो सही उत्तर इसका बनेगा कितना? डी। क्लियर है बच्चों? अगले सवाल की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक दो रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। तीन मीटर ऊँची मीनार के पाद से तीन मीटर दूर बिंदु पर मीनार की चोटी का उन्नयन कोण कितना होगा? कल मैंने पढ़ाया है ये चैप्टर, आप लोगों को अच्छे से याद होगा। तीन मीटर ऊँची मीनार है और उसके पाद से तीन मीटर दूर कोई बिंदु है। ये देखिए सवाल नंबर दूसरे का पहला करवा रहा हूँ मैं। तो आपके पास जो मीनार है वो कितने मीटर ऊँची है? तीन मीटर ही ऊँची है। और ये मीनार का टॉप हो गया और ये मीनार का बॉटम हो गया। इसको मीनार का पद यानी पैर या पाद बोलते हैं। ये मीनार हो गया बॉटम मीनार का। अब इससे तीन मीटर दूरी पर कोई बिंदु है, इस बिंदु का नाम ले लीजिए सी। क्या मान ले लीजिए? कह रहा है इस बिंदु से आपको मीनार की चोटी का उन्नयन कोण निकालना है, मतलब मीनार के टॉप का। मतलब आप यहाँ से देख रहे हो तो आपको बताना है कि ये कोण कितना होगा। इस कोण को थीटा मान लो। क्या मान लो बच्चों? थीटा। अब देखो इस कोण के लिए जो भुजा टीबी है ये क्या है, लंब है कि आधार है? लंब है। और भुजा बीसी क्या है? तो लंब और आधार के लिए जो कोण होता है, जो रिलेशन होता है, जो संबंध होता है, वो क्या होता है? टेन थीटा। टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार। तो यहाँ पे टेन थीटा, लंब कितना दे रखा है? तीन। आधार भी कितना? तीन। तो टेन थीटा का मान कितना आएगा बेटा? वन। कितना आएगा? एक। तो टेन थीटा बराबर वन को टेन की टेबल में कितने कोण पे आता है? पैंतालीस डिग्री। कितने कोण पे आता है? तो थीटा बराबर कितने डिग्री बच्चों? बिल्कुल सही जवाब आंसर आएगा थीटा बराबर 45 डिग्री। तो इसका सही उत्तर कितना होगा बेटा यहाँ पे? 45 डिग्री। कितना होगा? तो यहाँ पे आंसर आएगा उन्नयन कोण कितने डिग्री? 45 डिग्री। क्लियर की नॉट क्लियर? हम्म देखिए अगला है क्वेश्चन नंबर दो। किसी वृत्त की स्पर्श रेखा उसे कितने बिंदु पर स्पर्श करती है या प्रतिच्छेद करती है? देखिए नाम से ही स्पष्ट है स्पर्श रेखा। तो स्पर्श रेखा जो होगी, ये कोई वृत्त है तो वृत्त को स्पर्श रेखा कितने बिंदु पर? एक बिंदु पर। कितने बिंदु पर? बस छू करके चली जाएगी। जैसे ये बिंदु है तो इस बिंदु से छू करके देखिए स्पर्श रेखा चली गई। तो केवल कितने बिंदु मिले? एक बिंदु। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है या स्पर्श करती है, है ना? नाम ही स्पर्श रेखा, तो एक बिंदु पर स्पर्श करेगी। ओके, और इस बिंदु को बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसे? स्पर्श बिंदु। क्या बोलते हैं इसे?
स्पर्श बिंदु। और ये जो रेखा होती है इसे कहते हैं स्पर्श रेखा। जी हाँ, ये बिंदु स्पर्श बिंदु है, ये रेखा स्पर्श रेखा है, और ये जो रेखा केंद्र से आ रही है इसे बोलते हैं त्रिज्या। ये जो रेखा है ये है त्रिज्या। क्लियर हो गया? अगला सवाल, सत्य असत्य। क्षैतिज तल से ऊपर देखने पर दृष्टि रेखा और क्षैतिज रेखा के साथ का कोण अवनमन कोण कहलाता है। बोलो सत्य है कि असत्य है? क्या है? क्या है ये? बिल्कुल सही है, असत्य है। क्योंकि भाई जब आप ऊपर देख रहे हो तो आपका जो कोण बनेगा वो उन्नयन बनेगा। क्या बनेगा? ये आपकी हो गई कौन सी रेखा? कौन सी रेखा? ये हो गई क्षैतिज रेखा। कौन सी रेखा हो गई? और ये कौन सी रेखा हो गई? कल बताया गया था, कौन सी रेखा? कौन सी रेखा? अब जब क्षैतिज रेखा नीचे है, दृष्टि रेखा ऊपर जा रही है, तो आपका जो कोण बनेगा वो कौन सा कोण होगा? हाँ, कौन सा? उन्नयन कोण। उ मतलब उठाना, जब सिर को उठाना पड़े तब कौन सा कोण? उन्नयन कोण। समझ गए? तो ऊपर देखने के लिए सिर को उठाना पड़ता कि नहीं उठाना पड़ता? तो वहां पर कौन सा कोण बनेगा? उन्नयन कोण। तो ये सवाल भी हो गया हमारा। अगला, वृत्तों को दो बिंदु पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को छेदक रेखा कहते हैं। बिल्कुल सही। ऐसी रेखा जो वृत्त को दो बिंदु पर प्रतिच्छेद करके चली जाए उसे कौन सी रेखा बोलते हैं? छेदक रेखा। ये देखिए कोई वृत्त है और इसको ये रेखा दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करके जा रही कि नहीं जा रही है, तो ऐसी रेखा को क्या बोलते हैं? छेदक रेखा। क्या बोलते हैं ऐसी रेखा को? वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा को क्या बोलते हैं? जीवा। क्या बोलते हैं? जीवा। छेदक रेखा, प्रतिच्छेदी रेखा का नाम ही छेदक रेखा पड़ गया बेटा, अब उसका नाम प्रतिच्छेदी रेखा नहीं रहेगा। ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? दो बिंदु पर काटने वाली रेखा को क्या बोलेंगे? छेदक रेखा। बोलो समझ में आया? ये हो गई जीवा। क्या हो गई ये? ठीक है, ये हो गई जीवा। और जो स्पर्श करके चली जाती है वो कौन सी रेखा? कौन सी रेखा? हम्म, ये जो स्पर्श करके चली गई ये हो गई स्पर्श रेखा। ठीक है, केंद्र से जाने वाली जीवा को क्या बोलते हैं? व्यास। क्या बोलते हैं? केंद्र से जाने वाली जीवा का नाम क्या होता है? ये सबसे बड़ी जीवा होती है क्योंकि केंद्र से जाती है, तो ये कौन सी जीवा होती है? सबसे बड़ी। सबसे, तो कोई पूछे कि वृत्त की सबसे बड़ी जीवा कौन सी होती है? व्यास होती है। सबसे बड़ी जीवा क्या होती है? व्यास होती है। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। ये हो गया हमारा। हम्म, तो हमारा वृत्त की दो बिंदु को मिलाने वाली प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को छेदक रेखा कहते हैं। बोलिए यस कि नो? सत्य है कि असत्य है? सत्य है। अगला सवाल नंबर पांच, भूमि के एक, हाँ क्या हुआ?
एक वाक्य में उत्तर छूट गया क्या? हाँ छूट गया, करा देते हैं। 25 मीटर एक ऊँचे पुल से एक नाव का अवनमन कोण 45 अंश है तो नाव की पुल से क्षैतिज दूरी क्या होगी? 25 मीटर का एक ऊँचा पुल है, वहाँ से नाव का अवनमन कोण कितने डिग्री है? 45 डिग्री। नाव की पुल से क्षैतिज दूरी। आइए इसका चित्र बनाते हैं। देखिए, ये देखिए यहाँ पर कह रहा है कि 25 मीटर एक ऊँचा पुल है। ये हमने पुल की ऊंचाई बना ली। ये पुल का ऊपर वाला point B for bridge, bridge यानी पुल, पुल का ऊपर का पॉइंट है। और यहाँ पर बेटा कोई नाव है, ये अपना क्षैतिज बन गया। बोलो बन गया कि नहीं बन गया? ये पानी वाला सरफेस हो गया। और यहाँ पर कोई ये नाव है, ये देखिए ये नाव है, ठीक है। अब 25 मीटर ऊंचाई से ये कोई यहाँ से आँख लगा करके देख रहा है, तो ये हो गई इसकी कौन सी रेखा? क्षैतिज रेखा। कौन सी रेखा? ये हो गई इसकी दृष्टि रेखा। कौन सी रेखा? अवनमन कोण हमेशा क्षैतिज से नीचे की तरफ बनता है। और ये कह रहा है ये कितने अंश है? 45 अंश है। कितने अंश है? अब बच्चों आपको कल मैंने बताया था कि एकांतर कोण सदैव बराबर होते हैं, होते कि नहीं होते हैं? तो ये देखो क्या यहाँ पे ये वाला कोण एकांतर कोण कहलाएगा कि नहीं कहलाएगा? तो अगर ये 45 है तो ये भी कितना होगा? अब कह रहा है नाव की दूरी ज्ञात करो पुल से क्षैतिज दूरी, तो जो पता नहीं है उसको क्या मान लिया? एक्स। क्या मान लिया? अब इस कोण के लिए 25 क्या है बताइए? लंब है। और एक्स क्या है? तो लंब और आधार के लिए लगेगा टेन थीटा। क्या लगेगा? टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार, लंब बटे, तो यहाँ पे टेन थीटा कितने डिग्री? 45 डिग्री, ठीक है। लंब यहाँ पे कितना है? 25, आधार कितना है? एक्स। टेन पैंतालीस का मान एक, पच्चीस बटे कितना? एक्स, एक्स का एक से गुणा हो जाएगा, आंसर एक्स बराबर कितने मीटर? 25 मीटर। सही है। तो इसका करेक्ट उत्तर क्या होगा? 25 मीटर। तो सही आंसर नोट कर लें, यहाँ पे जिसका 25 आया है उसे पूरे पूरे मार्क्स मिलेंगे, 36 दूरी, ठीक है। लीजिए वही प्रश्न दे दिया, वृत्त को दो बिंदु पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को क्या कहते हैं? छेदक रेखा। क्या कहते हैं? कोई समस्या है क्या? तो सही उत्तर है इसका छेदक रेखा। अब चलें प्रश्न क्रमांक पांच की ओर। प्रश्न क्रमांक पांच क्या कह रहा प्रश्न क्रमांक पांच, भूमि के एक बिंदु से जो मीनार के पाद बिंदु से 30 मीटर की दूरी पर है, शिखर का उन्नयन कोण 30 डिग्री है, मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। अरे ये तो मुझे ऐसा लग रहा है ये तो वही क्वेश्चन दे दिया है। अच्छा इसमें 60 था और इसमें कितना है? 30 है, बस फर्क इतना है, बाकी बिल्कुल सेम है। इसको हमने कल करवाया था तो इसका उत्तर 30 रूट थ्री आया था।
दस रूट थ्री, हाँ दस रूट थ्री कितना आएगा? चलिए तो बन जाएगा ये। चलिए जिन्हें नहीं बनेगा फिर से देख लें एक बार। क्वेश्चन नंबर पाँच, तो क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कह रहा है देखिए। क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा है भूमि के एक बिंदु से, ये भूमि का एक बिंदु है और ये मीनार है और ये मीनार का पाद बिंदु है, बी ले लें इसको, मीनार के टॉप पॉइंट को ए ले लें। मीनार के पाद बिंदु से 30 मीटर की दूरी पर एक बिंदु है, इसका नाम सी ले लें। ये दूरी कितनी दी गई है? 30 मीटर। कितनी दी गई है? और कह रहा है कि मीनार के शिखर का उन्नयन कोण जो है वो 30 अंश है। कितने अंश है? अब कह रहा मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, मतलब आपको एच ज्ञात करना है। तो इस कोण के लिए ये वाली चिपकी हुई भुजा बन जाती है आधार और सम्मुख भुजा बन जाती है लंब। तो यहाँ पे आधार और लंब की रिलेशनशिप है तो टेन थीटा लगेगा। तो टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार। तो टेन कितने डिग्री? थर्टी डिग्री। लंब कितना है? एच। आधार कितना है? तीस। टेन थर्टी कितना होता है? Root three equal to H बटे तीस। क्लियर कि नॉट क्लियर? तो यहाँ से एच को रोक लीजिए, तीस ऊपर जाएगा, तीस बटे रूट थ्री, तीस बटे मतलब एच का मान आ गया तीस बटे रूट थ्री। परिमेयीकरण कर दीजिए, रूट थ्री ऊपर, रूट थ्री ऊपर हो गया तीस रूट थ्री, और रूट थ्री गुणे रूट थ्री कितना हो जाता है? थ्री। तीन से कितने बार कैंसिल होगा? दस बार। उत्तर आ गया दस रूट थ्री मीटर। बोलिए सही है? तो पांचवा सवाल हमारा क्लियर हो गया। क्लियर? दो मार्क्स का। पांचवा सवाल दो मार्क्स का है। एनी प्रॉब्लम? क्वेश्चन नंबर छह, क्वेश्चन नंबर छह, वृत्त के केंद्र से, पहले क्वेश्चन दिखा दूँ आपको, ये देखिए छह नंबर, वृत्त के केंद्र से पांच मीटर सेंटीमीटर दूरी पर किसी बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई चार सेंटीमीटर है, तो वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। वृत्त के केंद्र से पाँच सेंटीमीटर दूरी पर स्थित किसी बिंदु से, है ना, देखिए वृत्त के केंद्र से कितनी दूरी पर स्थित है? पाँच सेंटीमीटर, ठीक है ना। पाँच सेंटीमीटर पर कोई बिंदु है, पर क्या है? कोई बिंदु है, और उससे क्या खींच रहे हो आप? स्पर्श रेखा। क्या खींच रहे हो? और उसकी लंबाई कितनी दी गई है? चार सेंटीमीटर। तो मैं सवाल का डायग्राम बनाऊँ, ये देखिए, ये वृत्त है। क्या है हमारा ये? ये वृत्त का केंद्र है। ये वृत्त का क्या है? केंद्र है। ठीक है, वृत्त के केंद्र से कितने सेंटीमीटर पर? पाँच सेंटीमीटर पर कोई बिंदु P है। कोई बिंदु क्या है? आपने इससे एक स्पर्श रेखा खींच दी। क्या खींच दी बेटा? चलिए, स्पर्श नहीं हुई है तो मैं स्पर्श कराना पड़ेगा मुझे, है ना? तो मैं फिर से कोशिश करता हूं स्पर्श कराने की। ये इस बार स्पर्श हो गई, ठीक है ना? तो वृत्त के पाँच सेंटीमीटर से कोई स्पर्श रेखा खींची गई है बेटा। ये इस बिंदु पर स्पर्श करी, इस बिंदु का नाम दे दो ए। क्या नाम दे दो? तो ये P से लेके A तक जो रेखा बनी है ये स्पर्श रेखा है। अब कह रहा है कि इस स्पर्श रेखा की जो लंबाई है वो कितने सेंटीमीटर है? चार सेंटीमीटर। कितने सेंटीमीटर? तो ये सेंटीमीटर कितने हैं? चार। अब कह रहा है त्रिज्या ज्ञात करो। क्या ज्ञात करो? देखो बच्चों समझो, आपको अभी अभी मैंने बताया है कि त्रिज्या जो होती है स्पर्श रेखा पर कितने डिग्री का कोण बनाती है? नब्बे। कितने का कोण बनाती है? तो यदि मैं इस डायग्राम को बनाऊं अच्छे से तो इसकी हालत कुछ ऐसे बन रही है। उधर पे वो तिरछा दिखाई दे रहा है आपको, ये नब्बे डिग्री बन रहा है। बोलो हाँ या ना? नब्बे के सामने ये कितना है? पाँच है कि नहीं है? नब्बे के सामने पाँच है। ये त्रिज्या नहीं पता, त्रिज्या को मानते हैं आर। क्या मानते हैं? तो त्रिज्या मान ली आर। और ये वाली जो भुजा है ये कितनी दी गई है? चार सेंटीमीटर दी गई कि नहीं दी गई? जो दूसरी भुजा है आपको ये कितने सेंटीमीटर दी गई है बताइए? पाइथागोरस लगेगी कि नहीं लगेगी? तो लिखेंगे हम पाइथागोरस प्रमेय से। बोलो ठीक है, क्या होगा पाइथागोरस प्रमेय से? ये वाली भुजा, इसका नाम ओ ले लो। क्या नाम ले लो? ओ। तो सबसे बड़ी भुजा का स्क्वायर ओपी का स्क्वायर। कौन सी भुजा? ओपी, क्योंकि नब्बे अंश के सामने जो होता है वो कर्ण होता है। क्या होता है? कर्ण। तो ये कर्ण है। नब्बे अंश के सामने जो पांच है ये क्या है? कर्ण। तो ओपी का स्क्वायर बराबर एओ का स्क्वायर प्लस एपी का स्क्वायर। बोलो क्लियर कि not clear? OP कितना दिया आपको? पांच दिया। कितना दिया है? पांच का स्क्वायर बराबर ए ओ त्रिज्या है, त्रिज्या की वैल्यू are का स्क्वायर प्लस कितने का? चार का स्क्वायर। पांच का स्क्वायर कितना? पच्चीस बराबर आर स्क्वायर प्लस कितना? सोलह। तो पच्चीस माइनस सोलह बराबर कितने स्क्वायर? आर स्क्वायर. पच्चीस में सोलह गए कितना? नौ बराबर आर स्क्वायर. पलट करके लिखिए आर स्क्वायर बराबर कितना? आर बराबर स्क्वायर हटेगा तो सामने वाले पे रूट लगेगा, तो आर का मान कितना आ गया? तीन। तो आंसर आर बराबर कितने सेंटीमीटर? तीन सेंटीमीटर। मतलब जो त्रिज्या होगी ये कितने सेंटीमीटर की होगी?
त्रिज्या कितने सेंटीमीटर की होगी? समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा? तो पाइथागोरस थ्योरम लग रही है। तो इस चैप्टर में आपको मेनली पाइथागोरस थ्योरम ही लगाना है। इस चैप्टर में मुख्य रूप से आपको पाइथागोरस प्रमेय ही करना है। बोलिए, समझ में आया? चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। <clears throat> देखिए, सिद्ध कीजिए कि किसी वृत्त के व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएँ क्या होती हैं? समांतर। सिद्ध करना है कि वृत्त के व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएँ समांतर होती हैं। आइए सिद्ध कर देते हैं, बहुत ही सरल सवाल है ये। तो ये हमारे पास सबसे पहले सवाल नंबर सात, एक आपको चाहिए है वृत्त। क्या चाहिए बच्चों? ये वृत्त बना लिया हमने और ये वृत्त का व्यास ले लो। क्या ले लो बेटा ये वृत्त का? तो आपको दो बिंदु मिल गए। अब इस बिंदु पर एक स्पर्श रेखा खींच दो, ये खींच दी, बोले हाँ। और इस बिंदु पर एक स्पर्श रेखा खींच दीजिए, इसका नाम एम ले लीजिए, इसका नाम एन ले लीजिए, इस रेखा खंड का नाम ए बी ले लीजिए, इस रेखा खंड का नाम सी डी ले लीजिए। बोलिए हाँ या ना? ये कोण कितने डिग्री है? नब्बे डिग्री है। ये कोण कितने डिग्री है? जब ये नब्बे है, इधर वाला भी कितना है, इधर वाला भी कितना है? आपको पता होना चाहिए कि अगर किसी दो रेखा के एक ही तरफ के कोणों का योग 180 अंश हो, कितने अंश हो? अगर किसी रेखा खंड के एक ही तरफ के कोणों का योग 180 अंश हो तो वो रेखाएँ क्या होती? पैरेलल होती, समांतर होती। क्या होती हैं? दूसरा मेथड, अगर दो रेखाएँ हैं उनके एकांतर कोण अगर बराबर हैं तो वो एकांतर कोण जिन रेखाओं पर बन रहे हैं वो रेखाएँ क्या होंगी? समांतर। क्या होंगी वो? तो ये देखिए यहाँ पर ये दोनों व्यास हैं, हाँ या ना? और ये वाला कोण कितने डिग्री और ये वाला कोण भी कितने डिग्री? क्या ये एकांतर युग्म के कोण हैं और दोनों बराबर हैं? हैं कि नहीं है? और दोनों बराबर होते हैं। और एकांतर कोण हमेशा किसमें बनते हैं? सरल रेखा में। किसमें? ओ सॉरी, समांतर रेखा में। किसमें? तो लिखेंगे चूंकि कोण ए एम एन, चूंकि कोण ए एम एन, देखो ये है ए एम एन, दिखा कि नहीं दिखा? ये देखो दिखाया A M N, A M नीचे कौन बैठा है? एन। तो ये वाला कोण क्या हो गया? ए एम बराबर कितने डिग्री? समीकरण नंबर एक। दूसरा कोण एम एन डी या डी एन एम, ये देखो ये वाला कोण डी एन एम, ये भी कितने डिग्री?
यस और नो? तो एंगल ए एम एन जो है वो एंगल डी एन एम के क्या है? बराबर है। और ये कौन से हैं? एकांतर युग्म कोण, एकांतर युग्म के कोण, हाँ या ना? और अगर एकांतर युग्म के कोण बराबर हों तो वो जिन रेखाओं पर बनेंगी वो रेखाएँ कैसी होंगी? समांतर। तो इसलिए ए बी तथा अतः ए बी तथा सी डी कैसी होंगी? समांतर होंगी। कैसी होंगी? समझ में आया? ए बी तथा सी डी कैसी रेखाएँ होंगी? समांतर। देखिए किसी ने यदि किया है, चेक करें आप लोग। ऐस
की तो है लेकिन ये
चलिए देखते हैं उस, उसको देखते हैं अलग तरीके से। हाँ, मगर आपको एकांतर कोण है, हाँ बात एक ही है मगर एकांतर कोण, चलिए चलेगा ये भी, मगर आपको 90 डिग्री वहाँ पे लिखना पड़ेगा, है ना। चलिए हो गया ये। अगले सवाल की ओर चलते हैं, सवाल क्रमांक आठ। ये देखिए, बातें नहीं, दो संकेंद्री वृत्तों की त्रिज्याएँ, दो संकेंद्री वृत्तों की त्रिज्याएँ पाँच सेंटीमीटर तीन सेंटीमीटर है। बड़े वृत्त की उस जीवा की लंबाई ज्ञात कीजिए जो छोटे वृत्त को स्पर्श करती हो। देखिए यहाँ पे दो वृत्त हैं, कितने वृत्त हैं? दो वृत्त हैं। तो चित्र से ये क्वेश्चन आपको बहुत आराम से समझ में आ जाएगा। एक छोटा वृत्त है बेटा, संकेंद्री यानी कि समान केंद्र वाला, ये एक बड़ा वृत्त है। बोलो ठीक है। चलिए, तो ये दो वृत्त हो गए आपके पास में। क्या कहा जा रहा है बेटा यहाँ पे? कहा जा रहा है कि दो संकेंद्री वृत्तों की त्रिज्याएँ पाँच सेंटीमीटर तथा तीन सेंटीमीटर है। मतलब छोटे वाले की त्रिज्या तीन सेंटीमीटर है। कितनी है? तो छोटे वाले को मैं मान लेता हूँ स्मॉल are, और बड़े वाले की त्रिज्या है कितने सेंटीमीटर? पाँच सेंटीमीटर। अब इन कह रहा है कि इन दोनों वृत्तों को एक जीवा अंदर वाले वृत्त को स्पर्श कर रही है, बाहर वाले की जीवा जो है लिखा हुआ है दो संकेंद्री वृत्तों की त्रिज्याएँ पाँच सेंटीमीटर तथा तीन सेंटीमीटर हैं। तो दो संकेंद्री वृत्तों की त्रिज्याएँ पाँच सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर हैं। बड़े वृत्त की उस जीवा की लंबाई ज्ञात कीजिए जो छोटे वृत्त को स्पर्श करी। तो स्पष्ट है कि बड़े वृत्त की जीवा, ये देखिए, क्या ये बड़े वृत्त की जीवा है कि नहीं है? इसका नाम मान लो एम एन, क्या मान लो नाम? और ये छोटे वृत्त को स्पर्श कर रही कि नहीं कर रही है? तो आपको इस जीवा की लंबाई ज्ञात करनी है कि जीवा की लंबाई क्या होगी। बच्चों यहाँ से इस पे आप इसको, इस पे लंब गिराएँगे स्पर्श रेखा पर, तो बताओ ये त्रिज्या होगी कि नहीं होगी?
किसकी त्रिज्या? अंदर वाले की। किसकी त्रिज्या? स्मॉल are. क्या होगी? स्मॉल। और यदि यहाँ से आप इसको मिला देंगे एन से तो बताओ ये बड़ा आर कैपिटल आर होगी बड़ी वाली त्रिज्या की नहीं होगी? भाई यहाँ तक छोटी वाली त्रिज्या और यहाँ पूरी बाहर मिल गई तो बड़ी वाली त्रिज्या होगी कि नहीं होगी? कैपिटल आर। इसका नाम ले लो ओ, इसका नाम ले लो पी, हाँ या ना? अब ये चीज हमको पता नहीं है, इसको मान लो कितना? एक्स। क्या मान लो इसको? अच्छा, बाकी चीजें आपको पता है। क्यों पता है? क्योंकि स्मॉल are आपको कितना दिया है? थ्री दिया है। दिया है कि नहीं दिया? और कैपिटल आर बड़ा आर आपके पास कितना है? तो कुल मिला के आपके पास पाइथागोरस थ्योरम लगती दिख रही है। दिख रही कि नहीं दिख रही है? क्योंकि ये आपके पास में पाँच है, ये आपके पास में तीन है, ये आपने एक्स मान लिया है। बोलिए हाँ या ना? ये ओ है, ये पी है और ये कितना है? एन है। क्या है? एन है। तो हम लगाएँगे पाइथागोरस प्रमेय से। क्या है पाइथागोरस प्रमेय? बड़ी भुजा का स्क्वायर, कर्ण यानी कि ओ एन का स्क्वायर, ओ एन का बराबर ओ पी का स्क्वायर प्लस पी एन का स्क्वायर, ठीक है। ओ एन कितना दिया? पाँच, पाँच का square equal to O P three का स्क्वायर प्लस जो पता नहीं है एक्स का स्क्वायर, तो पच्चीस equal to nine plus x square, तो पच्चीस माइनस नाइन इक्वल टू कितना हो गया बेटा? एक्स स्क्वायर। पच्चीस में नौ गए सोलह, एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई? सोलह आ गई। आई समझ में कि नहीं आई? एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ चुकी है? हमको एक्स निकालना है तो x equal to under root सोलह, बोलिए कितने सेंटीमीटर? चार सेंटीमीटर। कितने सेंटीमीटर? अब आपको पता होगा आपको निकालना है एम एन, क्या निकालना है? तो ये इसका डबल हो जाएगा क्योंकि जितना इधर उतना इधर, यस और नो। तो एम एन जीवा की लंबाई बराबर दो गुणे चार सेंटीमीटर। आंसर बोलो कितने सेंटीमीटर होगा? आठ सेंटीमीटर, ठीक है। तो यदि करा है किसी बच्चे ने तो उसको मिलते हैं पूरे मार्क्स तीन में से तीन, आठ सेंटीमीटर, ठीक है, आठ सेंटीमीटर। चलिए देखिए अब अगला है question number nine. Question number nine क्या कह रहा है? एक दशमलव पाँच मीटर लंबा एक प्रेक्षक चिमनी से अट्ठाईस दशमलव पाँच मीटर की दूरी पर है। तो ये एक डेढ़ मीटर का प्रेक्षक है, इसकी खुद की लंबाई कितने मीटर है? एक दशमलव पाँच मीटर। एक दशमलव, ये एक दशमलव पाँच मीटर का प्रेक्षक है। सवाल तो देख लीजिए, एक दशमलव पाँच मीटर लंबा एक प्रेक्षक एक चिमनी से अट्ठाईस दशमलव पाँच मीटर की दूरी पर है। तो चिमनी से जो इसकी दूरी है वो कितनी है? अट्ठाईस दशमलव पाँच। उसकी आंख पर चिमनी के शिखर का उन्नयन कोण पैंतालीस अंश है। उसकी आंख से चिमनी के शिखर का उन्नयन कोण कितने अंश है? पैंतालीस अंश। चिमनी की ऊंचाई बताइए, चिमनी की ऊंचाई आपको बतानी है। देखिए कैसे करेंगे। तो ये आपके पास एक दशमलव पाँच मीटर है, और ये जो है कितना चिमनी से 28.5 मीटर की दूरी पर है। कितने मीटर की दूरी पर है? उसकी आँख से, तो आँख जमीन में तो होगी नहीं, यहाँ पे होगी, बोलो हाँ या ना? तो उसकी आँख यहाँ पे होगी। कह रहा आँख की तुलना में, कह रहा आँख से चिमनी के शिखर का उन्नयन कोण 45 अंश है। तो यहाँ से जो चिमनी को देख रहा है तो यहाँ तक का कोण कितना बन रहा है? 45 अंश, ठीक है। कितना बन रहा है? आपको चिमनी की कुल ऊंचाई बतानी है, आपको चिमनी की कुल ऊंचाई। अब बच्चों देखो, अगर ये यहाँ पे डेढ़ मीटर है तो यहाँ भी कितने मीटर होगा? डेढ़ मीटर, बोलिए हाँ है ना? मतलब हमारे लिए ज्ञात करने को क्या बचा? ये वाली लंबाई x, क्या बचा? x। अब इसका नाम ले लो a, यहाँ पर बिंदु ले लो b और यहाँ पर बिंदु ले लो c। अब मैं त्रिभुज ए बी सी में लगा देता हूँ, बट सुनो एक चीज उसके पहले, अगर बेटा ये आधार यहाँ से लेकर के यहाँ तक का ये वाला आधार 28.5 का है तो इस त्रिभुज का आधार भी कितना होगा? क्योंकि आमने सामने की भुजाएँ बराबर होती हैं, बोलो हाँ या ना? और ये कोण कितने डिग्री है? 90 डिग्री। क्लियर कि नॉट क्लियर? तो लगेगा टेन थीटा। क्या लगेगा? क्योंकि बात लंब की हो रही है, लंब चाहिए है, तो कैसे लग जाएगा? टेन थीटा बराबर, हम्म तो हम लगाएँगे यहाँ पे टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार होता है, सभी जानते हैं। तो टेन यहाँ पे कितने डिग्री है? 45 डिग्री। कितने डिग्री? हाँ, लंब यहाँ पे कितना है? एक्स। लंब कितना है? एक्स। ये देखिए ना, लंब अपने पास में ए बी सी है, बी सी के एक्स मान लिया है, और आधार कितना है? 28.5। टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू कितनी? वन। तो एक्स अपॉन अट्ठाईस दशमलव पाँच, तो एक्स का अट्ठाईस दशमलव पाँच का गुणा हो जाएगा एक से, तो एक्स का मान आएगा कितना मीटर? अट्ठाईस दशमलव पाँच मीटर। क्लियर कि नॉट क्लियर? मतलब यहाँ से यहाँ तक की ऊंचाई अट्ठाईस दशमलव पाँच। अब चिमनी की ऊंचाई, चिमनी की ऊंचाई देखो, चिमनी की ऊंचाई नीचे से अट्ठाईस दशमलव पाँच एच मान लो, एच बराबर कुल ऊंचाई बराबर, भाई चिमनी नीचे से ना ऊपर गई होगी, तो नीचे वाला हिस्सा भी तो जुड़ेगा कि नहीं जुड़ेगा? बोलो, नहीं जुड़ेगा क्या? तो एक दशमलव पाँच मीटर नीचे का यहाँ का दिखा कि नहीं दिखा? भाई एक दशमलव पाँच मीटर जो हिस्सा है, ये नीचे वाला रेड वाला जहाँ खुद लड़का खड़ा हुआ है, और ऊपर का जो आया है एक्स वो अलग, हाँ या ना? तो एक दशमलव पाँच मीटर नीचे का और अट्ठाईस दशमलव पाँच मीटर ऊपर का, तो अट्ठाईस आधा आधा उनतीस, अट्ठाईस आधा उनतीस और एक तीस, बोलो आंसर कितने मीटर? तीस मीटर। क्लियर कि नॉट क्लियर? तो जो चिमनी की कुल ऊंचाई आएगी वो कितने मीटर हो जाएगी? तीस मीटर। मतलब चिमनी की कुल ऊंचाई तीस मीटर की है। नोट कर लें इसको।
तो इस तरीके से हमारा पेपर क्या हो गया? समाप्त हो गया। पूरा का पूरा पेपर हमने करा दिया है आपको, नौ के नौ सवाल, है ना? चिमनी की कुल ऊंचाई कितनी है? तीस मीटर। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।